बंदूक के नोक पर की गई पकड़ौआ विवाह पर आखिर अदालत का क्या रहा फैसला? नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। एक समय था जब बिहार में पकड़ौआ विवाह खूब देखने को मिलता था, जहां कई मामलों में तो दूल्हे को बंदूक के नोक पर शादी करने के लिए मजबूर किया जाता था। अब इसी को लेकर पटना हाईकोर्ट का बड़ा फैसला सामने आया है। दरअसल पटना हाईकोर्ट के मुताबिक जबरदस्ती सिंदूर लगाना या दबाव में लगाना हिंदू मैरिज एक्ट के तहत विवाह नहीं है। हाईकोर्ट द्वारा कहा गया है कि जब तक दोनों की इच्छा ना हो और दूल्हा व दुल्हन सात फेरे नहीं ले लेते, तब तक इसे विवाह नहीं माना जाएगा। बता दें कि अदालत ने यह बातें भारतीय सेना के कांस्टेबल की शादी को रद्द करते हुए कही है। दरअसल भारतीय सेना के कांस्टेबल रविकांत को 10 साल पहले बंदूक के नोक पर अपहरण करके एक महिला के साथ जबरन शादी करवाई गई थी। दुल्हन के परिवार ने 30 जून वर्ष 2013 में नवादा जिले के रविकांत को अगवा कर लिया था। रविकांत इस दौरान लखीसराय के एक मंदिर में पूजा प्रार्थना कर रहे थे। उस वक्त विवाह योग्य लड़की की शादी को लेकर अधिक खर्च और दहेज से बचने के लिए इस तरह के कपटपूर्ण तरीकों का इस्तेमाल किया जाता था, जिससे कानूनी रूप से एक सामाजिक बुराई मानी जाती है। दहेज देना और दहेज लेना भी सामाजिक बुराई है और इसके लिए कई कानून भी बने हैं, लेकिन दहेज जैसे बुराई से बचने के लिए बिना दूल्हा और दुल्हन की सहमति के दोनों की जबरन शादी करवाना भी सबसे बड़ी सामाजिक बुराई है। इस पर आधारित आपको कई फिल्में भी देखने को मिलेंगी। अपने जबरिया विवाह को लेकर याचिकाकर्ता रविकांत सभी रीतियों के संपन्न होने से पहले ही दुल्हन के घर से भाग गए थे। इसके बाद वे अपनी ड्यूटी पर वापस जम्मू कश्मीर चले गए और जब वे छुट्टी पर आए तो उन्होंने लखीसराय के परिवार अदालत में शादी को रद्द करने की याचिका दायर की, लेकिन 27 जनवरी वर्ष 2020 में उनकी याचिका को परिवार अदालत द्वारा खारिज कर दिया गया, जिसके बाद वे अपनी अपील लेकर पटना उच्च न्यायालय पहुंचे थे। इस दौरान न्यायमूर्ति पीबी बजंथरी और न्यायमूर्ति अरुण कुमार झा की खंडपीठ ने निचली अदालत के आदेश को रद्द कर दिया। उन्होंने कहा कि पारिवारिक अदालत ने त्रुटिपूर्ण दृष्टिकोण अपनाया कि याचिकाकर्ता का मामला अविश्वसनीय हो गया, क्योंकि उसने विवाह को रद्द करने के लिए तुरंत मुकदमा दायर नहीं किया था। आगे खंडपीठ द्वारा कहा गया कि याचिकाकर्ता ने स्थिति स्पष्ट कर दी है और कोई अनुचित देरी नहीं हुई है। खंडपीठ ने उच्च न्यायालय के फैसले का हवाला देते हुए कहा कि हिंदू परंपराओं के अनुसार कोई भी शादी तब तक वैध नहीं हो सकती जब तक कि सप्तपदी नहीं की जाती है। आपको बता दें कि 80 के दशक के दौरान उत्तर बिहार में जबरन विवाह के कई मामले सामने आए थे। जबरिया जोड़ी बनाने वाले लोगों का गिरोह चलता था। शादी के सीजन में इनकी अच्छी खासी डिमांड देखने को मिलती थी। ये गिरोह नौकरी पेशा करने वाले लड़कों को अधिक तरजीह देते थे। ऐसे में नौकरी पेशा करने वाले लड़के शादी के सीजन में इस तरह के विवाह के डर से घर से बाहर ही नहीं निकलते। इस तरह के विवाह का दंश सबसे अधिक दूल्हा और दुल्हन को झेलना पड़ता था। हालांकि कई कानूनों के बावजूद भी इस तरह की सामाजिक बुराई अभी भी आंशिक रूप से बनी हुई है। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।